नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे आज का संपूर्ण पंचांग। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे पंचांग क्या होता है। पंचांग सूर्योदय व सूर्यास्त, चंद्रोदय व चंद्रास्त पर आधारित होता है। पंचांग एक संस्कृत का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ है पांच अंगों से युक्त। पंचांग भी पांच अंगों से मिलकर बना है। यह पांच अंग हैं तिथि, वार, योग, नक्षत्र और करण। किसी भी शुभ कार्य को करने से पहले पंचांग अवश्य देखें। पंचांग जानने से पहले उन लोगों को शुभकामनाएं देते हैं जिनका आज जन्मदिन है। आपको जन्मदिन की ढेर सारी शुभकामनाएं। अब उन लोगों को शुभकामनाएं देते हैं जिनकी आज शादी की सालगिरह है। भगवान शिव और माता पार्वती की तरह आपकी जोड़ी बनी रहे। आइए आरंभ करते हैं aaj ka panchang. आज दिनांक है 6 मार्च दो हज़ार तेईस, वार सोमवार, शक संवत उन्नीस सौ चवालीस, विक्रम संवत दो हजार उन्यासी, कलयुग का वर्ष है पांच हजार एक सौ तेईस, पूर्णिमांत फाल्गुन, अमांत फाल्गुन, दीर्घ ऋतु है वसंत और दीर्घायन है उत्तरायण। आज ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह पांच बजकर तीन मिनट से पांच बजकर दो मिनट तक। प्रातः संध्या का समय रहेगा सुबह पांच बजकर अट्ठाईस मिनट से छह बजकर इकतालीस मिनट तक। विजय मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर दो बजकर तीस मिनट से तीन बजकर सोलह मिनट तक। गोधूली मुहूर्त का समय रहेगा शाम छह बजकर इक्कीस मिनट से छह बजकर छियालीस मिनट तक। साय संध्या का समय रहेगा शाम छह बजकर चौबीस मिनट से सात बजकर सैंतीस मिनट तक। निशिता मुहूर्त का समय रहेगा रात बारह बजकर आठ मिनट से बारह बजकर सत्तावन मिनट तक। और शुभ योग रवि योग का समय रहेगा सुबह छह बजकर इकतालीस मिनट से रात बारह बजकर पांच मिनट तक। आज सूर्योदय का समय रहेगा सुबह छह बजकर अड़तालीस मिनट और सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर अट्ठाईस मिनट। आज चंद्रोदय का समय रहेगा शाम पांच बजकर सैंतीस मिनट और चंद्रास्त का समय रहेगा सात मार्च की सुबह छह बजकर चवालीस मिनट। आज सूर्य रहेंगे कुंभ राशि में और आज की चंद्र राशि है सिंह। आज पूरा दिन और रात चंद्रमा सिंह राशि में रहेंगे। आज की तिथि है शुक्ल पक्ष चतुर्दशी, जो शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। उसके उपरांत शुक्ल पक्ष पूर्णिमा तिथि आरंभ हो जाएगी। आज का नक्षत्र है मघा, जो रात बारह बजकर पांच मिनट तक रहेगा। उसके उपरांत पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। आज का करण है वणिज, जो शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक रहेगा। उसके उपरांत विष्टिकरण आरंभ हो जाएगा। विष्टिकरण शाम चार बजकर सत्रह मिनट से आरंभ होकर सात मार्च की सुबह पांच बजकर सोलह मिनट तक रहेगा। उसके उपरांत भवकरण आरंभ हो जाएगा। आज का योग है सुकर्मा, जो रात आठ बजकर चौवन मिनट तक रहेगा। उसके उपरांत धृति योग आरंभ हो जाएगा। आज का पक्ष है शुक्ल पक्ष और दिशा शूल है पूर्व, इसलिए पूर्व की यात्रा पर जाने से पहले घर से दर्पण देखकर जाएं। आज राहु का वास रहेगा उत्तर पश्चिम दिशा में आज शाम चार बजकर सत्रह मिनट तक अग्नि का वास आकाश में होगा, उसके उपरांत पाताल में हो जाएगा और आज नक्षत्र शूल नहीं है। आज का शुभ समय कुछ इस प्रकार रहेगा। आज अभिजीत मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर बारह बजकर चौदह मिनट से एक बजकर एक मिनट तक। अमृत काल का समय रहेगा रात नौ बजकर पच्चीस मिनट से ग्यारह बजकर बारह मिनट तक और ब्रह्म मुहूर्त का समय रहेगा सुबह पांच बजकर तीन मिनट से पांच बजकर बावन मिनट तक। आज का शुभ समय कुछ इस प्रकार रहेगा। आज राहु काल का समय रहेगा सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट से नौ बजकर तिरालीस मिनट तक। यमगंड का समय रहेगा सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट से बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। गुलिक काल का समय रहेगा दोपहर दो बजकर पांच मिनट से तीन बजकर तैंतीस मिनट तक और दुर्मुहूर्त का समय रहेगा दोपहर एक बजकर एक मिनट से एक बजकर अड़तालीस मिनट तक। आज के व्रत व त्योहार में हिंदू पंचांग के अनुसार आज कोई भी प्रमुख व्रत या त्योहार नहीं है। ये थी जानकारी आज के पंचांग की। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद।